Hello and welcome to the studio trader. Sun Pharma को आज के दिन हमने ट्रेड किया था, इसके पीछे का क्या लॉजिक रहा है सारी एक एक चीज़ें समझाने की कोशिश करेंगे। अभी यहाँ पर देखिए एक सपोर्ट दिख रहा होगा, डे टाइम फ्रेम का लेवल है और ये एक सपोर्ट पॉइंट है। सपोर्ट इन द सेंस कि प्राइस ने मार्केट में अप साइड में जाने के बाद में यहाँ से सपोर्ट लिया था। अब इसको और बैक साइड की तरफ अगर हम स्ट्रेच करते हैं तो देखिए ये पूरा का पूरा हमारे एक लेवल पॉइंट हो जाता है। प्राइस ने क्या किया था, लास्ट स्विंग भी यहीं पर बनाया था और पास्ट डाटा जो हमारा है लगभग फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर हम जाएंगे तो कल से पहले की जो कैंडल बनी थी एग्जैक्ट वहाँ का स्विंग हमने मार्क किया था और आज उस स्विंग के नीचे देखिए अभी यहाँ पर कुछ रोज़ हम ड्रॉ करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर देखिए कुछ एक सपोर्ट्स हमको मिल रहे हैं, जैसे कि एक तो हमारा ये अप, अगेन एक ये support, up support, up support, up support और यहीं से प्राइस मेरा ऊपर की तरफ चला गया। तो ये देखिए जितने भी एरोज हैं ये प्राइस का एक सपोर्ट की तरह काम कर रहे हैं और आज भी हमको मार्केट जो मिली एग्जैक्ट उन्हीं लेवल्स पर यानी कि सपोर्ट पर मिली है। अब सपोर्ट के नीचे हमने निकलने का वेट किया था एंड डॉक्टर रेड्डी भी हमारे पास था, बट डॉक्टर रेड्डी ने नाइन फिफ्टीन की कैंडल के बाद साइडवेंसनेस दिखाई। अब यहाँ पर देखिए एक सपोर्ट सन फार्मा मॉर्निंग से ही फॉर्म करा था, बट जैसे ही यहाँ पर नाइन फिफ्टी के आसपास प्राइस जैसे ही नीचे की तरफ निकला था नाइन फिफ्टी फाइव के आसपास हमने यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। तो अब इस चीज़ को आगे चल करके समझते हैं। बल्कि ये एक बिल्कुल सिंपल सा ट्रेड था सन फार्मा का। ट्रेड बुक अपनी ओपन करेंगे, सो लॉगिन है, ओके। यहाँ पर सबसे पहले अपनी पोजीशन बुक देखते हैं। देखिए पोजीशन बुक में ओवरऑल जो हमारा आज का प्रॉफिट है eleven thousand six hundred and fifty rupees का प्रॉफिट हमने बुक किया था आज के दिन। उसको रिफ्रेश कर लेते हैं एक बार। Okay, eleven thousand six hundred and fifty three rupees का सन फार्मा हो गया। या इसके अलावा फार्मा सेक्टर का एक और स्टॉक था जिसको कि लास्ट टाइम हमने ट्रेड किया था, बट वो स्टॉक पूरी तरह से हमारा साइडवे हो गया था। सन फार्मा ने एक अच्छा मूव दिखाया आज, और हाँ डॉक्टर रेड्डी ने भी अच्छा काफ़ी मूव दिखाया था। शॉर्ट सेलिंग के लिए हमने दिया था, आप टेलीग्राम मेरा देख सकते हो, टेलीग्राम पर हमने ये स्टॉक दिया था। आदित्य ने वो स्टॉक हम लोगों को सजेस्ट किया था कि हम लोग उसको देख सकते हैं शॉर्ट सेलिंग की तरफ। यहाँ पर सन फार्मा को ट्रेड करने के लिए हमने टोटल एट सिक्सटी क्वान्टिटीज़ का यूज़ किया था, आठ सौ साठ क्वान्टिटीज़ हमने इसके अंदर शॉर्ट की थी। एंड ये हमारी ऑर्डर बुक है पूरी तरह से, इसको रिफ्रेश कर लेते हैं एक बार। ओके, सो एट फिफ्टी क्वान्टिटीज़ थी एंड यहाँ पर जो एंट्री ली थी हमने nine one two point five zero पर हमारी एंट्री थी, नाइन वन सिक्स पर हमने यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस लगाया था। सो, <laughs> ये तो बात हुई अपने ट्रेड बुक की। एंड अब हम आगे की तरफ बढ़ेंगे और कुछ एक छोटे छोटे बट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनके ऊपर डिस्कशन करेंगे। तो वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा और अगर कुछ क्वेश्चन होता है तो कमेंट्स कीजिएगा। सबसे पहले तो ये एक चीज़ समझ लीजिए कि हर एक नया ट्रेड आपको एक नया एक्सपीरियंस दे करके जाता है। आज जिस तरह की मार्केट थी कल वैसी मार्केट नहीं होगी, और कल जैसी मार्केट थी आज वैसी मार्केट, कल की भी मार्केट वैसी नहीं होगी। तो कुल मिलाकर के आने वाली मार्केट या फिर जब हम ट्रेड करने जाते हैं तो हमेशा हमें एक नया एक्सपीरियंस मिलता है, नया ट्रेड स्ट्रक्चर मिलता है। आप कभी ये नहीं कह सकते कि कल हमने जैसे जिस स्टॉक को ट्रेड किया था आज हमको वैसे ही कर देंगे। हाँ, आपका सिस्टम सेम होता है बट जो प्राइस के स्ट्रक्चर्स होते हैं वो अलग आपको देखने को मिलेंगे। आपका सिस्टम सेम होने का मतलब ये कि आपको ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, वो कैसे करना होगा उसका आपके पास एक सिस्टम होगा।
बट कहिए कि कल भी जैसे हमको स्टॉक चला था वैसे ही आज भी हमको स्ट्रक्चर्स मिल जाएँ, या कल हमने जैसे ट्रेड किया था एग्जैक्ट वैसा ही Price Action हमको आज भी देखने को मिल जाए, कभी भी नहीं मिलेगा। और ये बात हम इसलिए आपसे बोल रहे हैं क्योंकि जितने भी तरह से हम ट्रेड अपने एग्जीक्यूट करते हैं उतनी तरह से आपको एक्सप्लेन करते हैं। हालांकि तरीका एक ही रहता है, बट आज क्या हुआ था, कल के प्राइस एक्शंस क्या थे, आज के सन फार्मा में हमको क्या मिला, या फिर डॉक्टर रेड्डी हमने किया तो उसके अंदर प्राइस के स्ट्रक्चर्स क्या थे, ये सारी चीज़ें हमें देखनी पड़ती हैं। एक एक करके हम कितने भी पॉइंट्स आपको बताते चले जाए ना, लगता है कि रोज़ रोज़ का है तो वही चीज़ है ना जो हमने कल बताई थी, day time frame, lower time frame, day time frame, lower time frame, day time frame, lower time frame, but different होता है। डिफरेंस ये होगा कि कल दूसरी तरह की मार्केट थी, आज दूसरी तरह की मार्केट है। तो आज की मार्केट को हमने कैसे रीड किया, क्या एनालिसिस रही, क्यों प्राइस के अंदर हमने शॉर्ट सेलिंग की, कहाँ से शॉर्ट सेलिंग की, कहाँ तक के लिए की, ये सारी चीज़ें ज़रूरी होती जाना। अगर आप इस चीज़ को देखते हो, समझते हो, या इससे पहले के भी जितने पुराने वीडियोस अगर आप इतने दिन से लगातार देख रहे हो तो बहुत सारी चीज़ें समझ पाएंगे। ये जितने भी पॉइंट्स हम समझा रहे हैं ना, आप यकीन मानो पैसे ले करके लोग इतनी सारी चीज़ें नहीं बताते जो कि फ्री वीडियोज़ में आप मेरे समझ सकते हो या जान सकते हो। सिर्फ और सिर्फ Price Action का यूज़ है और देखिए उसी से सारे के सारे ट्रेड एग्जीक्यूट हो रहे हैं। हालांकि कल कोई बहुत अच्छा ट्रेड एग्जीक्यूशन में नहीं किया था, थ्री थाउजेंड के अराउंड प्रॉफिट था हमारा, लेकिन कल का वीडियो देखना बहुत अच्छी चीज़ हमने उसके अंदर बताई है। और आज का भी जैसे ये सन फार्मा है, अब सन फार्मा में आप जब डे टाइम फ्रेम पर देखोगे, देखिए डे टाइम फ्रेम पर तो चलिए हम बाद में जाएंगे, पहले एक चीज़ एक स्ट्रक्चर देख लेते हैं। जैसे कि एक कोई बड़ी सी कैंडल हमारी फॉर्म हो गई। कल रात में हमने लगभग टू पी एम या टू थर्टी पी एम पर दो स्टॉक्स दिए थे ट्रेड करने के लिए। आज उन दोनों स्टॉक्स ने ब्रेकआउट नहीं दिखाया, अप साइड में दिखाया नहीं डाउन साइड में दिखाया। तो पहली चीज़ तो उन स्टॉक्स को कल के लिए अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करके रख लीजिए। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करिए और उसमें देखिए कि जो स्टॉक हमने दिए थे बी ई एल था और एक कोई दूसरा स्टॉक था, तो उनको अपनी वॉच लिस्ट में ऐड कीजिए और मॉर्निंग में अगेन हम उन्हीं स्टॉक्स को शेयर करेंगे आप लोगों के साथ। तो टेलीग्राम चैनल आप मेरा ज्वाइन कर सकते हो। अब जैसे सन फार्मा है, सन फार्मा में सन फार्मा हो गया या फिर कोई और स्टॉक हो गया, जैसे कि प्राइस ने बड़ी सी कैंडल बनाई। अब ऐसा तो बहुत कम होता है कि प्राइस सीधे अपसाइड की तरफ निकल जाए, वो अगर जाएगा तो इस तरह से, है ना, लोअर लो लोअर हाई या फिर हायर हाई हायर लो बनाते हुए जाएगा, अचानक से तो प्राइस ऊपर की तरफ निकल नहीं जाएगा। तो कोई भी स्टॉक हो आप इसको देखो कि प्राइस मेरा अप साइड की तरफ जा रहा था एंड अप में जाते हुए प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिरा, इसके अंदर दो Candles फॉर्म हुई और प्राइस कहीं ना कहीं हमारे इस लेवल पर सपोर्ट लेने लगा। मतलब एक तो बड़ी सी कैंडल बनी और जब प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जाने लगा था तो इस ग्रीन वाली कैंडल, ये जो बिग कैंडल थी हमारी, इसने अप में जाकर के कहीं ना कहीं एक रेजिस्टेंस फेस किया और दो दिन से मार्केट हमारी इस कैंडल के अंदर ही बंद है। एक डैक्स सिस्टम ने आपको बताया था जबकि किसी एक बड़ी वीक को कैसे ट्रेड करते हैं, ये चीज़ हमने वहाँ पर बहुत अच्छी तरह से समझाई थी आपको।
सेम चीज़ उसी से आप इसको कोरिलेट कर सकते हो कि एक बड़ी सी कैंडल बनी है प्राइस के अंदर की रिट्रेसमेंट, दो दिन से लगातार प्राइस बना नीचे की तरफ गिर रहा है, बट क्योंकि हमारे पास कोई लेवल्स नहीं है तो हम इसको ट्रेड नहीं कर सकते। अब दो दिन तक लगातार मार्केट एक ही लेवल पर आकर के रुक रहे हैं, मतलब कि पिछले दो दिन से यहाँ पर मार्केट अपना लेवल बनाने की कोशिश कर रही है। हमको ये जो लेवल मिले हैं, सबसे पहला डे वन, डे टू। अब डे वन और डे टू ये तो हमारे लेवल्स इंपॉर्टेंट थे ही। अगर हम प्रीवियस डाटा इसका देखते हैं, पास्ट में जाकर के अपनी लाइन्स को और स्ट्रेच कर देते हैं, तो सेम लेवल पर हमको सपोर्ट मिलेंगे। याद होगा अभी डे टाइम फ्रेम पर जिस तरह से हम लोग देख रहे थे कि प्राइस में सेम लेवल से सपोर्ट्स मिल रहे थे, और कल की मार्केट और उससे एक दिन पहले वन डे बिफोर दोनों Candles को अगर हम मार्क करते हैं तो आज की मार्केट ने जो सपोर्ट लिया वो वन डे बिफोर के लेवल के नीचे आकर के एग्जैक्ट मार्केट वहां पर सपोर्ट लेने लगी। ये डे टाइम फ्रेम की चीज़ है। देखिए सीधे Candles पर चलते हैं, यहाँ पर जितनी मार्किंग है हम सबको डिलीट करेंगे। आप देखो एक ये बड़ी सी कैंडल हमारी फॉर्म हुई। जब आप इस बड़ी सी कैंडल का हाई मार्क करोगे तो आपको लगेगा देखिए प्राइस कहाँ से मेरा रिजेक्ट हुआ है, ये एक रेजिस्टेंस लेवल है। अब कोई भी अगर मार्केट नीचे की तरफ गिरती है या फिर अप साइड की तरफ जाती है तो कहीं ना कहीं वो एक रेजिस्टेंस या फिर सपोर्ट इसी के पास से जाएगी। हमें आइडेंटिफाई करना होगा कि किस तरह से कब किस रेजिस्टेंस को हम ट्रेड कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि जो हम बोल रहे हैं आपसे कि एक रेजिस्टेंस तो कोई भी स्टॉक आपने देख लिया रेजिस्टेंस पर ट्रेड कर दिया, क्या कंफर्मेशन होती हैं। अभी कल की क्लास में शायद अंकित ने क्वेश्चन हमसे किया था कि प्राइस का ये जो रेजिस्टेंस है या फिर कोई एक सपोर्ट पॉइंट होता है, कब ट्रेडेबल होता है, कब हमें कंफर्मेशंस मिलती हैं इसके अंदर। अब जैसे प्राइस यहाँ पर आए तो ज़रूरी तो नहीं कि आज प्राइस यहाँ पर है तो आज ही हम ट्रेड कर देंगे। इसके अंदर कौन सी वो बेसिक सी चीज़ें होती है जो कि हमें देखनी चाहिए। काफ़ी डीप टॉपिक है ये सारी चीज़ें, अगर हम समझाने लगेंगे तो बहुत सारा समय इसके अंदर जाएगा। अब देखिए यहाँ से ट्रेड करने के लिए हमें एक हमारी परफेक्ट फॉर्मेशंस, एक परफेक्ट सिग्नेचर चाहिए होता है कि जो एक स्टॉक गिरने से पहले या फिर ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन से पहले हमें दिखाता है। सन फार्मा ने आज क्या किया डे टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग कि उसने कुछ सपोर्ट्स लिए। अब इन सपोर्ट्स के नीचे वन और टू, टू डेज सपोर्ट लेने के बाद में हमने इसको आज के दिन ट्रेड कर दिया। हालांकि नैरो रेंजेस के बारे में आप में से काफ़ी लोगों ने सुना होगा कि नैरो रेंजेस को कैसे क्या ट्रेड करते हैं। हालांकि ये टॉपिक आज का है नहीं और कल की क्लास में इसी चीज़ को लेकर के बहुत सारी चीज़ें हमने डिस्कस की थी। फिलहाल सन फार्मा को देखिए, अब यहाँ पर इसने क्या लिया था, एक रेजिस्टेंस पॉइंट। प्राइस हमारे उस रेजिस्टेंस से नीचे की तरफ देखिए रिजेक्ट हुआ। अब अगर शॉर्ट करना है तो हम तो देख रहे हैं कि प्राइस के अंदर शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी हम किसी ना किसी एक रेजिस्टेंस से ही फाइंड करते हैं, और अगर नहीं है तो रेजिस्टेंस के बनने का हम वेट करते हैं। यहाँ पर आप वॉल्यूम्स को देखो, देखिए वॉल्यूम्स क्या शो कर रही हैं। प्राइस अप साइड की तरफ जा रहा है और ये जो वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट है ना, ये काफ़ी दिनों के बाद इतने वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हैं। इसके बाद में देखिए thirty first of May, thirty first of May को क्या हुआ था, प्राइस यहाँ से डाउन साइड की तरफ गिरा और यहाँ से अप साइड के मोमेंटम्स के बाद में प्राइस के अंदर एक इतना बड़ा मूव आया है ना। फिर से देखिए वॉल्यूम्स के <laughs> अच्छे से ब्रेकआउट हो गए अप साइड की तरफ। ये कब थे, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई एक रेजिस्टेंस से प्राइस टकरा है, बट इसके बाद से लगातार दो दिन से मार्केट की जो वॉल्यूम्स हैं वो गिरती चली जा रही हैं। मतलब थर्टी फर्स्ट यहाँ से देखिए थर्टी फर्स्ट और ट्वेंटी नाइन्थ के बाद से लगातार प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर रहा है, जो वॉल्यूम से नीचे की तरफ गिर रहे हैं। और आज भी हमको जो प्राइस मिला है अपने इस एक कैंडल के बिल्कुल लो पर मिल गया।
है ना। अब हमें ये देखना होगा कि क्या ये कैंडल मेरी ट्रेडेबल है। जस्ट अभी सिर्फ इतना मान करके चलते कि हमारी ये एक जो कैंडल होती है ना फर्स्ट ऑफ जुलाई की, हम इसको लेंगे क्योंकि आज के लिए मेरी ये कैंडल इंपॉर्टेंट हो जाएगी। हायर टाइम फ्रेम पर प्राइस कहाँ से मेरा रिजेक्ट होकर क्या रहा है ये, तो डे टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग हमको ये वीक लग रहा है। अब फाइव मिनट पर आप जाओ और फाइव मिनट पर देखो कि यहाँ पर एक्टिविटी क्या हुई है। <laughs> यहाँ देखिए कि प्राइस ने किया क्या है, कितनी अच्छी तरह से यहाँ पर सपोर्ट्स लिए जा रहे हैं, है ना। मार्केट इस लेवल तक आ रही है, फिर अब, अब यहाँ पर देखिए डाउन। आज भी जो प्राइस हमारा निकला सेम लेवल पर प्राइस ने ब्रेकआउट दिखाया नीचे की तरफ, है ना। यहाँ से नीचे की तरफ फिर टूट गया। हमें ये देखना है कि प्राइस ने मॉर्निंग में, कल याद होगा एक चीज़ हमने अपलोड की थी कि ब्रेकआउट से पहले कैसे हम पहचानेंगे कि ब्रेकआउट की तरफ प्राइस हमारा मूव कर सकते हैं, ब्रेकआउट हो सकते हैं। कल का मोमेंटम क्या था, lower low lower high, lower low lower high, lower low lower high, कल से ही लग रहा था। आज देखिए क्या किया मार्केट ने। सबसे पहला क्या 915 की कैंडल के हाई को प्रोटेक्ट करने की कोशिश की, यहाँ पर देखिए हाई प्रोटेक्ट हुआ और 915 का लो ब्रेक हो गया। अब 915 का लो ब्रेक हुआ, इसके बाद में देखिए क्या हो रहा है कि प्राइस की ये वाली जो कैंडल है हमारी, इस वाली कैंडल के नीचे भी आकर के मार्केट क्लोज कर रही है, मतलब लोअर लोस फॉर्म कर रही है यहाँ पर। अब जो हमें अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करना था, ये एक्सपेक्टेशन थी हमारी कि प्राइस हमारा लो ब्रेक करेगा बिकॉज निफ्टी फिफ्टी के मोमेंटम्स या फिर यूं कहें कि फार्मा सेक्टर के बाकी के स्टॉक्स से मूवमेंट्स कहीं ना कहीं डाउन साइड की तरफ। तो 915 के नीचे जैसे ही प्राइस ने ब्रेकआउट दिया, हमने 909.30 के नीचे के ब्रेकआउट्स को कैच करना था, जिस वजह से क्या हुआ ना कि यहाँ पर हमने अपना एक ट्रेड एग्जीक्यूट किया। हालांकि जो ट्रेड था हमारा 955 के आसपास हमने ट्रेड अपना ये एग्जीक्यूट कर लिया था। तो ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए हमें जो कैंडल यहाँ पर समझ में आई, जिस कैंडल के थ्रू हमने अपनी एंट्री ली थी, आप इसे कैंडल को देखो, 915 की कैंडल का एग्जैक्ट जब आप ओपन प्राइस, ओपन प्राइस आपको मिलेगा 912.50। ये बहुत अच्छी जगह थी आज के ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए। जैसे ही प्राइस ने इस कैंडल के नीचे आकर के देखिए क्लोजिंग करना स्टार्ट हुआ, मतलब कि 930 के नीचे भी मार्केट ने जैसे उसका ब्रेकआउट स्टार्ट किया, हमने जो अपनी एंट्री ली इस एक क्लोजिंग प्राइस पर ले ली। यहाँ से प्राइस रिजेक्ट हुआ, फिर से देखिए एक बड़ी सी कैंडल बनी, यहाँ से प्राइस नीचे की तरफ गिरा और लगातार ये आखिरी कैंडल थी जब प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिरना स्टार्ट हुआ था, उसके पहले की ये आखिरी कैंडल थी और इसके बाद लगातार प्राइस हमारा फॉल हो गया। देखिए देखने वाली चीज़ क्या है, डे टाइम फ्रेम के लेवल्स के मेरे सपोर्ट ये वाले थे, है ना। हायर टाइम फ्रेम पर प्राइस हमारा रिजेक्ट हुआ है, 915 के हाई को प्रोटेक्ट किया, लो को ब्रेक किया। अगेन देखिए इस कैंडल को भी डाउन साइड की तरफ इसने ब्रेक किया। ब्रेक कर देने के बाद में जब प्राइस अगेन रिट्रेस हो, देखिए स्टॉप लॉस जो हमने लगाए थे, जस्ट हमारी ये ग्रीन वाली कैंडल है 925 की कैंडल, इसके हाई के ऊपर हमने अपने स्टॉप लॉस लगा दिए थे 916 पर। अगर 916 की कैंडल के हाई को प्राइस ब्रेक कर देता तो बहुत ज़्यादा चांस थे कि प्राइस फिर हमारा 915 के लेवल के बाहर निकल जाता। बट यहाँ पर देखिए क्या किया कि अगेन, अगेन प्राइस हमारा 915 के लेवल के अंदर आया नहीं है, मतलब इसने ट्रेड नहीं किया है 915 के लेवल के अंदर, मतलब कि ये इसको एक रिजेक्ट कर रहा था, रिजेक्शन कैंडल बन रही थी। बहुत सारी लाइनें देखिए आप कंफ्यूज हो रहोगे, अगर आप स्किप कर करके वीडियो देखते हो तो बहुत सारी चीज़ें आपको कंफ्यूज कर जाती होंगी <laughs> कि ये वाली लाइन कहाँ से आ गई, ये वाली लाइन कहाँ से आ गई।
कुछ भी करिए आप, कितना भी प्रॉफिट करो, लॉस करो, दो हज़ार का, तीन हज़ार का, पंद्रह हज़ार का प्रॉफिट, दस हज़ार का प्रॉफिट, अठारह हज़ार का, कोई भी प्रॉफिट करो, मायने क्या रखता है कि आप प्राइस को रीड कैसे कर रहे हो। आपकी जो पकड़ होनी चाहिए वो प्राइस की रीडिंग पर होनी चाहिए, क्योंकि उसी के थ्रू आप कल भी ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे, इन्हीं रीडिंग स्किल्स के थ्रू आप उसके अगले दिन भी ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे, है ना। तो कहीं ना कहीं आपकी जो इंपॉर्टेंस आपको देनी होगी वो Price Action के ऊपर देनी होगी। आप अभी आप किसी भी इंडिकेटर के थ्रू आप प्राइस को ट्रेड करो, आप देखते होंगे जो भी सक्सेसफुल ट्रेडर हैं, हम, हम कोई बहुत ज़्यादा अच्छे ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करते, हम इतने अच्छा ट्रेड एग्जीक्यूट कर लेते तो कल तीन हज़ार का प्रॉफिट नहीं बुक करते। तो हम भी कहीं ना कहीं एक प्रोसेस में लगे हुए हैं, कहीं ना कहीं अब हमेशा स्टॉक में तो काम नहीं करते रहना, हमारा भी मन होता है कि हम ऑप्शन को ट्रेड करें, लेकिन अपने कुछ रूल्स हैं, रेगुलेशन हैं, जब तक हम अपने टारगेट तक नहीं पहुँचेंगे, हमारा भी एक अपना सेटल टारगेट है, हमें वहाँ तक पहुँचना है। उसके बाद में देखिएगा आप कि हम ऑप्शन को भी ट्रेड करेंगे, हम फ्यूचर को भी ट्रेड करेंगे, हम फॉरेक्स के अंदर भी ट्रेड करेंगे। ये फर्स्ट स्टेप होता है, ये इक्विटी ये फर्स्ट स्टेप है, लेकिन गुजरना यहीं से है। लोग गलती क्या करते हैं कि इक्विटी नहीं करना है, इक्विटी में बहुत लोग से सुना हुआ है कि अच्छा नहीं है, ऑप्शन करते हैं ना, ऑप्शन में लोग लाखों रुपए बनाते हैं। इस मामले में हम शुरुआत से लगी रहे कि हमें शुरू में ही पता चल गया था कि हम इक्विटीज़ के थ्रू ही आगे बढ़ सकते हैं, यहीं पर हम मनी मैनेजमेंट सीखेंगे, यहीं पर ट्रेड एग्जीक्यूशन भी सीखेंगे, सारी चीज़ें। इसके बाद में आगे की तरफ स्टॉप लॉस हमने कहाँ पर लगाया है, नाइन वन सिक्स पर हमारा स्टॉप लॉस लगा हुआ है। इस नाइन फिफ्टीन की लो की कैंडल को हम डिलीट कर देते हैं और हाई को, अ, यहाँ से डिलीट कर देते हैं, ठीक है ना, इसको भी, अ, डिलीट करते हैं। तो ये हमारा एंट्री पॉइंट हो गया और ये स्टॉप लॉस पॉइंट हो गया। अब इस वाले लेवल को करते हैं डिलीट। अब देखिए प्राइस ने जैसे ही डाउन साइड की तरफ आकर के अपनी क्लोजिंग स्टार्ट की, यहाँ पूरे दिन आज सन फार्मा गिरता ही रहा है। तो कहीं ना कहीं ये वाली जो हमारी Candles फॉर्म हो रही थी यहाँ पर हमने इसी के आसपास अपने प्रॉफिट्स वगैरह बुक कर लिए थे, कहीं यहाँ अपने प्रॉफिट्स सारे बुक कर लिए थे, क्योंकि रिजेक्शन कैंडल बनी थी। इसके बाद में फिर प्राइस हमारा ऊपर की तरफ निकलने लगा था, तो हमें डर लग रहा था कि प्राइस अगर इस ग्रीन वाली कैंडल के ऊपर निकला तो भयंकर ग्रीन कैंडल बन जाएगी। आपने देखा डॉक्टर रेड्डी के अंदर किस तरह की Candles बनी है, <laughs> ये सारी चीज़ें देख करके डर गए थे हम कि प्राइस कहीं ऐसा ना हो कि एकदम से भाग जाए, क्योंकि सन फार्मा आप देखोगे तो अभी थोड़े दिन पहले कितना बड़ा मोमेंटम दिखाया था, ये देख रहे हैं कितना बड़ा मूव आया, तो कितना बड़ा मूव इसके अंदर अपसाइड की तरफ आया। तो ये सारी चीज़ें ना, इससे डर लगता है कि प्राइस में पूरे दिन तो अपने वेट किया, अचानक से कैंडल बन जाए एक डेढ़ परसेंट की, तो पूरा प्रॉफिट गया, सारा का सारा हमने यहाँ पर बुक कर लिया था। तो ओवरऑल हमारा ये ट्रेड एग्जीक्यूशन था आज का। आई होप कि समझ में आई होंगी चीज़ें जो भी हमने समझाई हैं, और आगे की तरफ ये आपको बहुत हेल्प करेंगे। अपना खुद का सिस्टम बनाओ, समझने की कोशिश करो, Price Action को रीड करो, अपनी रीडिंग स्किल डेवलप करो। थैंक्स एंड अब हम लोग मिलते हैं अपने कल के ट्रेडिंग सेशन में। तब तक के लिए good bye and we will meet again.